हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है हमारे Elliott wave nifty YouTube channel पर। आज हम जिस पार्टिकुलर स्टॉक के बारे में डिस्कशन करेंगे उसका नाम है wipro. ये सब जो भी मैंने one two three four five ये जो भी मैंने मार्क किया ये आपको कॉम्प्लिकेटेड लग सकता है, लेकिन ये सब कुछ है as per Elliott wave theory. मैं इसको पूरा का पूरा कंप्लीट और डिटेल्ड एनालिसिस आज करूंगा। तो जो लोग नए हैं उन लोगों के लिए मैं पहले ये बता देने का कोशिश करूंगा कि ये एलियट वेव होता क्या है और उसके बाद इसका मैं एक कंप्लीट और डिटेल एनालिसिस करूंगा। As per Elliott wave theory normally ऐसे मार्केट वन टू थ्री फोर five ऐसे करके पांच वेव पे आगे बढ़ते हैं और फिर ए बी सी ऐसे करके रिट्रेस करते हैं। अब ये रिट्रेसमेंट जोन जो होते हैं ना वो मोस्टली नॉर्मली होते हैं आपका सेकंड एंड फोर्थ वेव, इस दो वेव के अंदर होते हैं। और ये सेकंड और फोर्थ वेव के अंदर ऐसे ए बी सी ऐसा सब वेव्स रहते हैं, मतलब तीन वेव जिसका नाम देते हैं हम ए बी सी और कभी कभी नाम देते हैं डब्ल्यू एक्स वाई ऐसे करके नाम देते हैं। और फिर जो है मेन ट्रेंड होता है इसके अंदर नॉर्मली पांच वेव होते हैं। अब ये जो पांच वेव होते हैं ना तो इसके अंदर क्या होते हैं वन टू थ्री फोर फाइव ऐसा पांच सब वेव रहते हैं। तो ये first wave, third wave and fifth wave, इस तीन वेव के अंदर ये पांच वेव का सब वेव रहते हैं। ये सेकंड और फोर्थ वेव होते हैं आपका प्रॉफिट बुकिंग जोन और उसके बाद जो नया एक वेव है ये चालू हो जाते हैं। जो मेन chart है चलिए उस पर देखते हैं कि ये किस वेव पर है और फिर उसका एक डिटेल एनालिसिस करेंगे हर एक टाइम फ्रेम में जाकर। आपको लग सकता है कि ये सब कुछ वन टू फिर ये थ्री फोर फाइव ये इतना दूर क्यों है, फिर ये उसके अंदर ये सब कुछ क्या है, ये सब कुछ एक्चुअली मैं बता देना चाहूँगा एक्सटेंडेड हुआ है। अब एक्सटेंशन क्या होता है पहले मैं आपको दिखा देना चाहूँगा। नॉर्मली एलियट वेव ऐसे पांच वेव पर वन टू थ्री फोर फाइव करके आगे बढ़ते हैं। अब इसका जो थर्ड वेव होते हैं उसके अंदर सबसे ज़्यादा पावर रहते हैं। अब थर्ड वेव के अंदर ऐसे वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे पांच वेव का सब डिवीजन रहते हैं, ठीक है। और फर्स्ट वेव और फिफ्थ वेव के बीच भी ऐसा पांच वेव का सब डिवीजन रहता है, लेकिन मैं इस थर्ड वेव को लेकर ही ज़्यादा डिस्कशन करूंगा क्योंकि ये थर्ड वेव पर ही ये पूरा का पूरा एक्सटेंशन हुआ है। अब ये जो है ये वन टू थ्री फोर फाइव है। अब इसके अंदर भी ये थर्ड वेव, फर्स्ट वेव या फिफ्थ वेव के अंदर भी जो पांच सब वेव रहते हैं वो ऐसे ही, वो भी ऐसे वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे रहते हैं। अभी ये जो थर्ड वेव होता है ना इसका कोई ठिकाना नहीं रहता, ये एक्चुअली कितना दूर तक जाएगा। नॉर्मली लोग कुछ फिबोनाची या ऐसा कुछ चीज़ को लेकर लोग कहते हैं कि फर्स्ट वेव का इतने परसेंट तक जा सकते हैं या डबल हो सकते हैं या फिर तीन गुना हो सकते हैं। एक्चुअली इसका कोई ठिकाना नहीं है। इधर देखिए मैं जो मार्क किया ये फर्स्ट वेव है इतना सा और थर्ड वेव इतना बड़ा, अभी भी मुझे नहीं लग रहा कि कंप्लीट हो गया है। तो थर्ड वेव जो होता है ना ये इसका कोई ठिकाना नहीं रहता कि ये कितना दूर तक जा सकते हैं। तो ये फर्स्ट वेव है, ये सेकंड वेव है, तो फिर थर्ड वेव जो होगा वो सच में बहुत बड़ा होते हैं। तो इधर जब इतना बड़ा होता है तो उसके अंदर ये सब डिविजन्स को मार्क करना जरूरी हो जाता है, नहीं तो आपको पता नहीं चलेगा कि थर्ड वेव क्या इधर ही खत्म हो गया, इधर थर्ड हुआ, इधर थर्ड हुआ, इधर हुआ या फिर इधर एक्चुअली हुआ, आपको पता नहीं चलेगा। इसलिए इसका सब वेव्स को मैंने ये मार्किंग किया जिसका हम पूरा डिटेल्स एनालिसिस करेंगे। तो अभी मुझे जो लग रहा है ये है थर्ड वेव, जो बड़ा वाला ये जो थर्ड वेव है इसके अंदर जो ये फिफ्थ है, ये फिफ्थ कंप्लीट हो रहे हैं और उसके अंदर भी एक फिफ्थ हो रहे हैं और उसके अंदर भी एक फिफ्थ हो रहा है। मतलब सब डिवीजन, ये थर्ड के अंदर सब डिवीजन ये है, उसके अंदर सब डिवीजन है ये और उसके अंदर सब डिवीजन है ये। तो नॉर्मली अभी क्या हुआ है, ये वन हुआ है, ये टू हुआ है। अब टू जो है, ये टू क्यों मैंने इधर ही एग्जैक्टली मार्क ना करके इधर मार्क किया, इसका पीछे कुछ कारण है। इसको बोलते हैं एक रनिंग फ्लैट। तो मुझे लग रहा है कि इधर एक रनिंग फ्लैट हुआ है और इसीलिए मैंने टू को एग्जैक्टली इधर ना मार्क करके एग्जैक्टली इस पॉइंट पे मार्क किया है, ठीक है। तो अभी ये जो थर्ड हुआ है, ये बड़ा वाला थर्ड इतना जो एक्सटेंडेड जिसे मैं मार्क कर रहा हूँ वो इतना बड़ा हुआ है। अब इसके अंदर क्या हुआ है वो देखेंगे। इधर आपको दिख रहा होगा ये जो थर्ड वेव है, थर्ड वेव के अंदर मैंने ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर मैंने मार्क किया। तो उसके बाद ये, ये जो ब्लू कलर का ही जो फाइव है उस फाइव को मैंने एग्जैक्टली इधर मार्क किया। तो आपको लग सकता है कि ये फाइव इतना बड़ा एक्सटेंड हो सकते हैं? हाँ हो सकते। नॉर्मली ये थर्ड वेव भी एक्सटेंड होते हैं, लेकिन हमेशा जरूरी नहीं कि ये थर्ड वेव एक्सटेंड हो, ये फिफ्थ वेव जो है ना ये भी एक्सटेंड हो सकते हैं और फर्स्ट वेव भी कभी कभी एक्सटेंड हो, ये भी हो जाते हैं। लेकिन नॉर्मली थर्ड वेव होते हैं जो इधर बड़ा टाइम फ्रेम पर थर्ड वेव एक्सटेंड हो रहा है, लेकिन उसके अंदर ये जो ब्लू कलर का जो टाइम फ्रेम है इस ये एक्चुअली फिफ्थ वेव है, फिफ्थ वेव जो एक्सटेंड हुआ है। तो मुझे लग रहा है ये एक्चुअली फिफ्थ वेव का एक्सटेंशन इतना दूर जा रहा है, ठीक है। तो ये फिफ्थ, ये जो थर्ड फोर्थ, इसके बाद ये फिफ्थ वेव एक्सटेंडेड हुआ है, ठीक है। अब ये जो फिफ्थ है, फिफ्थ के अंदर ये first wave, second wave, third wave, fourth wave, fourth इधर हुआ है, फोर्थ इधर नहीं हुआ है, ठीक है, फोर्थ इधर हुआ है और फिर जो है ये फिफ्थ एक्चुअली ये वाला फिफ्थ इधर तक आ गए हैं। तो मतलब ये फिफ्थ की तो एक्सटेंड हुआ है ये वाला फिफ्थ, उसके अंदर जो फिफ्थ है वन टू थ्री फोर फाइव, उस, उस वन टू थ्री फोर फाइव के जो फिफ्थ वेव है वो भी एक्सटेंड कर चुके हैं। अब उसके अंदर जो है ये वन टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव मुझे लग रहा है, तो ये जो फाइव है ये अभी हो रहे हैं। तो एक्चुअली अभी तो एक्चुअली इसको जो बोलते हैं वो होता है कि बड़ा वाला थर्ड वेव एक्सटेंड है, तो थर्ड के अंदर फिफ्थ एक्सटेंड है, फिफ्थ के अंदर और एक छोटा वाला फिफ्थ एक्सटेंड है, उसके अंदर ये जो है ये फिफ्थ हो रहे हैं। और ये जो one two three four five ये जो थर्ड है ये भी एक्सटेंड कर चुके हैं वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे करके, ठीक है। तो अभी ये जो कॉम्प्लिकेटेड सा आपको लग रहा है ये लग सकता है क्योंकि Elliott Wave इतना आसान तो नहीं है कि आप एक बार देखकर ही सीख जाएंगे। तो ये एक्चुअली कॉम्प्लिकेटेड पैटर्न है। अगर जिनको इतना कॉम्प्लिकेटेड वे पे नहीं सोचना है, नहीं समझना है, उनके लिए ये जो पर्टिकुलर वीडियो है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी दे दिया है, तो उस पर्टिकुलर वीडियो को वो जाकर देखें। इधर भी ऐसे जो वन टू थ्री फोर फाइव जब इतना बड़ा हो जाता है ना, तो उसको मैं ये ऐसे कहाँ क्या एक्सटेंड हुआ है इसको ना मार्क करके मैं इसको कितना सिंपल वे पे बस वेव काउंट करके, मतलब वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स ऐसे करके काउंट करके, जो नॉर्मल काउंटिंग जैसे होते हैं वैसे काउंट करके मैं बता सकता हूँ कि ये अभी किस वेव पर है और कहाँ तक जाकर ये ख़त्म हो सकते हैं, एक चांस है वो मैं बता सकता हूँ। उसका एक पूरा डिटेल्ड वीडियो इस निफ्टी का ही ये वीडियो है, लेकिन इस वीडियो के अंदर मैंने ऑलरेडी दे दिए हैं।
तो अभी हम चले आए हैं ये दो घंटे का टाइम फ्रेम पर और अभी हम देखेंगे कि क्यों मैंने इसको ऐसा ही मार्क किया, किसी दूसरा वेब पर क्यों नहीं मार्क किया, ये समझाना थोड़ा जरूरी है जो लोग एलियट वेव सीखना चाहते हैं उन लोगों के लिए है स्पेशली। तो अभी जो है ये मैंने मार्क किया, ये जो मैंने मार्क किया इसको बोलते हैं एक लीडिंग डायगोनल। अब लीडिंग डायगोनल का मतलब क्या है और इसका सिग्निफिकेंस क्या है? लीडिंग डायगोनल का मतलब ये होता है कि इसके बाद जैसे टीम में लीडर होते हैं ना, लीडर जब किसी क्रिकेट मैदान में कोई या फुटबॉल मैदान में टीम्स जाते हैं तो उनका जो लीडर होते हैं वो सबसे पहले आगे बढ़ते हैं और उसके बाद क्या होता है उसका जो बाकी प्लेयर्स है उसके पीछे पीछे आते हैं। तो सिमिलरली इधर भी एक लीडिंग डायगोनल हुआ है, इसका मतलब एक ही है कि ये लीडर जो है ये पहले जाएगा और बाकी जो भी वेब्स है ये इसके बाद वो लोग आएंगे, ठीक है। तो लीडिंग डायगोनल वो है जो एकदम एक पूरा बियरिश सेंटीमेंट को खत्म करके एक नया बुल वेव का शुरुआत दिखा देते हैं। तो ये होता है आपका लीडिंग डायगोनल। तो ये लीडिंग डायगोनल जो है, ये लीडिंग डायगोनल के अंदर इसका सिग्निफिकेंस ये है कि ये जो पूरा फॉल था ना उसका एक उल्टी तरफ जाने के लिए मार्केट को तैयार कर रहा है, चाहे वो ए वेव पर हो चाहे वो आपका फर्स्ट वेव पर हो। तो इधर फर्स्ट वेव पर हुआ तो लीडिंग डायगोनल के अंदर ये ऐसा one two three four five ऐसे पाँच वेव पाँच सब वेव रहते हैं। तो नॉर्मली ये पांच मिलाकर आपका हो जाते हैं एक बड़ा वाला वेव का वन, ठीक है। तो आप बड़ा वाला वेव का वन जब ये बना देते हैं तो इसके अंदर जैसे फर्स्ट वेव के अंदर मैंने बोला कि पांच सब वेव रहते हैं तो इधर भी पांच सब वेव ही है, लेकिन normally one two three four five normally हमारे एक्सपेक्टेशन यही रहते हैं कि ऐसे पांच वेव बने। लेकिन क्या होता है कभी जब इसमें वन हुआ टू हुआ, अब थ्री में उतना पावर नहीं है, इतना चला गया, या फिर उससे भी छोटा हुआ, फिर फोर हुआ, फिर फाइव ऐसा हुआ, तो क्या हो जाता है इसको हम जोड़ देते हैं और इसको बोलते हैं एक लीडिंग डायगोनल हुआ है। अब लीडिंग डायगोनल कभी-कभी ये फोर्थ अगर इतना छोटा हो और फिर फाइव ऐसे बन जाए तो हम ऐसे मार्क कर देंगे तो दो लाइन ऐसे दिखेंगे, इसको बोलते हैं कॉन्वर्जिंग। और अगर फोर बड़ा है तो दो लाइन को ऐसे मार्क कर देंगे तो ऐसे हो जाएगा वन टू थ्री ऐसे फोर और फिर ये फाइव, तो ये हो जाएगा आपका एक डाइवर्जिंग लीडिंग डायगोनल। और इसमें होगा तो ये one two three four and ये फाइव, तो ये, ये फोर इधर छोटा है और इधर बस फोर बड़ा है और कोई अंतर कुछ नहीं, ये दोनों ही लीडिंग डायगोनल ऐसे बन सकते हैं। तो इधर जो है ये होता है आपका फर्स्ट वेव हुआ, मतलब हो गया है, इधर हो गया आपका सेकंड वेव। तो ये फर्स्ट वेव, ये सेकंड वेव, तो ये फर्स्ट वेव सेकंड वेव जो होते हैं, फर्स्ट वेव पे ये लीडिंग डायगोनल जब हुआ है उसके बाद ये सेकंड वेव जो होते हैं वो तुरंत नीचे चले आते हैं और नीचे चले आने के बाद ये इसमें बुल पावर बहुत ज़्यादा रह जाते हैं। और फर्स्ट वेव जब ऐसा लीडिंग डायगोनल होता है ना तब थर्ड वेव थोड़ा बड़ा होते हैं नॉर्मल, क्योंकि फर्स्ट वेव के अंदर जब पावर नहीं रहा लेकिन इधर से सेंटीमेंट चेंज हो गया है, लोगों को दिख रहा है, तो लोग क्या करेंगे तुरंत जो है वो थर्ड वेव जो है उसको बड़ा बना देंगे। और इधर मैंने बोला भी है कि थर्ड वेव जो बड़ा टाइम फ्रेम पर एक्सटेंड कर चुके हैं। तो ये हो जाते हैं आपका बड़ा वाला फर्स्ट वेव, ये है आपका सेकंड वेव। अब ये सेकंड वेव के अंदर ये जो ए बी सी रहता है ना, ये सी कभी कभी जितना आना चाहिए, सपोज कि इतना तक आना चाहिए था इधर भी, ये इधर तक आया नहीं, उससे पहले इस जगह के बाद से ये ऊपर जाने लगा। तो मतलब इसमें थोड़ा बुल प्रेशर ज़्यादा रहते हैं। तो इस पर आप अगर सी को ट्रेड करने के लिए जाएंगे ना, ये ए बी सी को ट्रेड करने के लिए, स्पेशली ये सी को ट्रेड करने के लिए जाएंगे तो आपका टारगेट हिट नहीं होगा।
तो ये है आपका फर्स्ट वेव हुआ है इधर, ये है आपका सेकेंड वेव। सेकेंड वेव के अंदर ये ए बी सी हुआ है और फिर जो है, है ये और एक ए बी सी हुआ है, फिर ये ए बी सी हुआ है। तो ये जो सेकेंड वेव के अंदर जो मैंने बोला था ये ए बी सी, ये देखिए सी कुछ खास बड़ा नहीं हुआ है। तो और ये जो ये नॉर्मली होते हैं एज पर Elliott Wave Theory ऐसे ही होते हैं सेकंड वेव। और इसके बाद जो थर्ड वेव होते हैं वो एक्सटेंडेड होते हैं, जो इधर भी हुआ भी है। अब थर्ड वेव अगर एक्सटेंडेड होते हैं तो इधर आपको थर्ड वेव के अंदर वन टू थ्री फोर फाइव ढूंढने का जरूरत है, ठीक है। तो थर्ड वेव के अंदर इधर मैंने इसको वन मार्क किया, ये जो टू है वो इधर नहीं, इधर नहीं हुआ, वो इधर हुआ है, इसके अंदर भी ए बी सी हुआ है ऐसे, और फिर ये जो है ये थर्ड है, ठीक है। तो थर्ड के अंदर ये वन, ये टू, ये थ्री हुआ है। अब ये थ्री थोड़ा छोटे लग सकते हैं क्योंकि इधर वो फाइव जो है वो एक्सटेंड कर चुके हैं। तो अगर वो फाइव एक्सटेंड कर चुके हैं तो आपका जो थ्री होगा ना तो वो इतना छोटा होता है। ऐसा नहीं कि ये वो वन इतना, फिर टू इतना, फिर थ्री भी इतना, फिर फोर भी इतना, फिर फाइव भी इतना, ऐसा नहीं होते। इधर ये थ्री या फाइव कोई एक एक्सटेंड कर सकते हैं या वन भी कभी कभी एक्सटेंड कर सकते हैं। तो ये इधर वन थ्री और फाइव ये तीन के भीतर कोई एक एक्सटेंड करेगा। तो इधर ये जो बड़ा बड़ा टाइम फ्रेम जब थर्ड एक्सटेंड हो रहा है तो इधर क्या हुआ, ये फर्स्ट वेव, सेकंड वेव, ये थर्ड वेव हो गया, और ये पावर जो है ये थर्ड वेव के भीतर ही ऐसे नॉर्मली रहते हैं। तो इधर आप देख सकते हैं कितना बड़ा पावर आया है, आया है इधर। और फिर ये फोर्थ वेव होगा, फिर जो होगा आपका फिफ्थ वेव आ, आ रहा होगा। तो चलिए देखते हैं कि फिफ्थ वेव कहाँ तक आए हैं। अब ये जो है ये फिफ्थ वेव एक्चुअली खत्म नहीं हुआ इतना आसानी से। फिफ्थ वेव के अंदर ये वन टू थ्री फोर फाइव हुआ है, इधर भी वन छोटा टू इतना सा, फिर ये जो थ्री है ये भी उतना खास कुछ बड़ा नहीं हुआ। तो ये जो थर्ड वेव है उसके बाद फोर्थ वेव आना चाहिए था, फोर्थ इधर हुआ। अब फोर्थ को मैंने इधर मार्क किया, एक उसके पीछे एक छोटा सा ही कारण है, वो ये है कि ये जो पर्टिकुलर जगह है इधर एक आपको क्लियरली दिख रहा होगा ये एक ट्रायंगल हो गया है, ठीक है। तो आपको दिख रहा होगा कि A B C D E, तो ये एक ट्रायंगल हुआ है इधर। तो अब ट्रायंगल नॉर्मली फोर्थ वेव पर आते हैं, तो इधर देखिए आपको फोर्थ वेव पर ट्रायंगल आ चुके हैं। और उसके बाद जो है ये फाइव फिफ्थ वेव वो नॉर्मली आपको फोर्थ के बाद फिफ्थ क्या होते हैं इधर ही कंप्लीट हो जाना चाहिए, लेकिन ये जो फिफ्थ है ये भी कंप्लीट नहीं हो रहा, ये भी फिफ्थ कंप्लीट नहीं हो रहा। क्यों? क्योंकि ये जो एक्सटेंडेड और ये जो गैप अप ये सब कुछ नॉर्मली थर्ड वेव पर आते हैं, इतना मतलब पावर नॉर्मली थर्ड वेव पर ही आ सकते हैं। तो इसीलिए मैंने इसको फिर से वन टू थ्री ऐसे मार्क कर दिया। और फिर ये फोर्थ जो है इस पे जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले दिखाया कि ट्रायंगल हुआ, तो और ये जो ब्लू कलर का ये जो फिफ्थ है इसका फिफ्थ अभी भी पेंडिंग है। तो अभी इसका जो फिफ्थ पेंडिंग है और इसका भी फिफ्थ पेंडिंग है, तो इसका फिफ्थ के अंदर ये सब कुछ चल रहा है और इसका जो फिफ्थ है इसके अंदर भी ये सब कुछ चल रहा है। तो अभी ये फिफ्थ के अंदर फिफ्थ को हम मार्किंग करेंगे। तो फिफ्थ के अंदर फिफ्थ जो है इसमें आप ये फर्स्ट वेव हुआ है, ये सेकेंड वेव हुआ है, ये थर्ड हुआ है। अब थर्ड के अंदर ये जो फर्स्ट है आप देख सकते हैं कि ये वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे मैंने मार्क किया और ये फर्स्ट जो है ये थोड़ा ज़्यादा बड़ा है, मतलब थर्ड के अंदर ये फर्स्ट जो है ये एक्सटेंड हो चुके हैं। और उसके बाद ये सेकंड आए हैं, उसके बाद ये थर्ड जो है ये आए हैं, उसके बाद ए बी सी हुआ है इधर, इसको बोलते हैं इरेगुलर फ्लैट। अब इरेगुलर फ्लैट कैसे होते हैं, नॉर्मली फ्लैट होते हैं ऐसे, नॉर्मली करेक्शन जो है ऐसे ए बी सी होते हैं, या फिर इस, इसको बोलते हैं जिग जैग, इसको जिग जैग बोलते हैं। फिर ए बी सी कभी ऐसे हो जाते हैं, इसको बोलते हैं रेगुलर फ्लैट। अब कभी कभी क्या होता है, फ्लैट ऐसे हो जाते हैं, मतलब इसके भी ऊपर चले जाते हैं, इसके भी नीचे चले जाते हैं, इसको बोलते हैं क्या, इसको बोलते हैं इरेगुलर फ्लैट। इधर वही चीज़ मुझे लग रहा है कि हो गया है ए बी सी, तो इसको बोलते हैं इरेगुलर फ्लैट। आप इरेगुलर फ्लैट में आप देख सकते हैं कि इसके भी ऊपर चला गया, इसके भी नीचे चला है, तो ये हुआ इरेगुलर फ्लैट, ठीक है। तो ये हुआ आपका एक इरेगुलर फ्लैट इधर हो गया, और उसके बाद ये जो फाइव है ये मिलाकर इस थर्ड को कंप्लीट किया है, तो ये एक्चुअली थर्ड का एक्सटेंशन है, उसके अंदर ये फर्स्ट है, फर्स्ट का एक्सटेंशन कैसे हुआ, ये वन टू, ये आपका थ्री, ये फोर, ये फाइव ऐसा हुआ है। और इसके अंदर ये क्यों हुआ है, इसके पीछे भी रीजन है, वो भी मैं दिखा देना चाहूंगा। ये फर्स्ट वेव है, ये सेकंड वेव है, ये थर्ड वेव है। मैं इधर ही क्यों मार्क कर रहा हूँ, मैं तो इधर भी बोल सकता था कि थर्ड वेव है, इधर मैं इसीलिए मार्क कर रहा हूँ क्योंकि इसके अंदर क्या आपको कुछ दिख रहा है, आप लोग देखिए ये क्या है, एक ट्रायंगल नहीं दिख रहा, A B C D E, Elliott wave पे ट्रायंगल ऐसे ही होते हैं। तो ये जो है ये फर्स्ट वेव के भीतर ये एक्चुअली वन टू, ये थ्री, ये फोर और ये फाइव हुआ है, ठीक है। तो इसका पीछे भी कुछ कारण है, ऐसा नहीं कि मैं बेवजह इधर कहीं भी कभी भी मैं मार्क कर देता हूँ कि इधर वन टू इसको ही मैंने थ्री या फिर कभी इसको थ्री कभी इसको थ्री बोल दूंगा, ऐसा नहीं चलेगा। इसके पीछे कुछ ना कुछ रीज़न होना चाहिए, ठीक है। तो ये जो है ये वन टू थ्री फोर फाइव ये फर्स्ट वेव हुआ है, ये सेकंड वेव के अंदर ए बी सी एकदम क्लियरली हुआ भी है, आपको देख भी सकते हैं, आप इधर देख भी सकते हैं, इधर ए बी सी कुछ हुआ है और तो ये सेकंड वेव हो गया, ये थर्ड वेव होगा, इसके बाद ये फोर्थ हुआ है, जैसे इधर एक इरेगुलर फ्लैट हुआ है बोला, और उसके बाद ये फिफ्थ वेव हुआ है। तो आपको, आपको ये जो वीडियो है इधर मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि ये एक्चुअली Elliott Wave कितना बड़ा और कितना कॉम्प्लिकेटेड वेव पे बन सकते हैं। मोस्टली बड़ा टाइम फ्रेम का कौन पेंडिंग है, थर्ड पेंडिंग है अभी, ठीक है। उसके एक नीचे छोटा टाइम फ्रेम का फाइव पेंडिंग है, उसके नीचे और एक छोटा टाइम फ्रेम का और एक जो फाइव है वो पेंडिंग है, और उसके नीचे जो है ये जो छोटा टाइम फ्रेम का ये वाला टाइम फ्रेम का इसका जो एक्चुअली ये थर्ड है, और मतलब इसके नीचे जो है ये थर्ड है, और इसके नीचे ये जो फर्स्ट है ये फर्स्ट है, ये आपका एक्चुअली एक्सटेंड हुआ है। तो आपको इतना कुछ ढूंढना जिनको नहीं है तो उनके लिए मैं एकदम आसान भाषा में जो निफ्टी का वीडियो में जो भी बोला था उसको ही एक छोटा सा एक समरी दे देना चाहूँगा वो वीडियो का अंत पे, ताकि जिन लोगों को इतना कुछ समझ में नहीं आ रहा उन लोगों के लिए ये बहुत ही आसान ही होगा। तो जो भी, तो अभी चलिए ये थर्ड वेव को कंप्लीट किया है, उसके बाद ये जो है ए बी सी ये फोर्थ वेव को कंप्लीट किया है और उसके बाद ये फिफ्थ को कंप्लीट करने के लिए जा रहा है, जो मैंने बहुत पहले ही बोला था कि ये फिफ्थ को कंप्लीट करने के लिए ये जा रहा है। कौन सा फिफ्थ? तो ये वाला फिफ्थ, ये वाला फिफ्थ मिलाकर इसको कंप्लीट करेगा तो इधर क्या होगा, ये वाला फिफ्थ जहाँ पर होगा वो एक्चुअली इस वाला फाइव को कंप्लीट करेगा, जो एक्चुअली इधर से हो रहा है कि one two three four five. अब जब मार्केट इतना ज़्यादा एक्सटेंड कर जाते हैं ना, तब आपका जो फिबोनाची या कोई मूविंग एवरेज ये सबसे आप इसको पता नहीं लगा सकते, आपको एलियट वेव काउंटिंग सच में आना चाहिए। ओके, ये फाइव है, उसके बाद ये जो है फाइव, ये भी एक बड़ा वाला फाइव है, उसको भी उधर कंप्लीट करेगा। तो ये एक्चुअली ये जो इसका जो फाइव है उसको भी कंप्लीट करेगा, इसका फाइव को कंप्लीट करेगा और इसका जो फाइव को भी ये कंप्लीट करेगा। तो ये एक्चुअली फाइव के अंदर फाइव के अंदर फाइव इधर कंप्लीट हो रहा होगा, ठीक है। तो ये होता है आपका एज पर Elliott Wave Theory, ये है मेरा मार्किंग्स। और ये सब कुछ मिलाकर आपका ये बड़ा वाला वन टू ये जो थ्री है इसको कंप्लीट करेगा। तो एक्चुअली ये फर्स्ट सेकंड और ये थर्ड जो है इसको ही कंप्लीट कर रहे हैं इधर, और उसके बाद होगा आपका एक फोर्थ होगा और फिर होगा ये फिफ्थ। अब क्या होता है जब इतना ज़्यादा पावर से मार्केट आगे बढ़ते हैं तो इसका जो फोर्थ होगा ना, आप नॉर्मली उसको ढूंढना मुश्किल हो जाता है। मुश्किल इसी इसीलिए हो जाता है क्योंकि फोर्थ जो होगा ना वो इतना बड़ा रिट्रेस नॉर्मल नहीं करता, क्योंकि इसके अंदर इतना ज़्यादा पावर है, उसके बाद नॉर्मली इतना स्ट्रॉन्ग स्टॉक है तो वो इतना ज़्यादा रिट्रेस शायद ही करे, कर सकते हैं कोई इशू नहीं, लेकिन नॉर्मली ये नहीं करता उतना ज़्यादा, जो मेरा एक्सपीरियंस है। लेकिन फिर भी इधर जो ये थर्ड वेव या फिफ्थ वेव जब इतना ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड वे पे बनते हैं, इतना बड़ा कुछ बन जाते हैं ना, तब आपका जो समस्या हो जाते हैं एज पर वैल्यूएशंस जो फंडामेंटल्स लिस्ट जो है वो लोग क्या करते हैं, वो देखते हैं कि चलो मार्केट जब इधर था जो लगभग 160 से 190 के बीच में, मतलब 200 के आसपास, उधर से ये 700 तक चला गया। अब इसका मतलब कहीं गुना बढ़ गया, तो क्या होगा, तो इधर ये जो स्टॉक था ना, ये इधर इन्वेस्टर के लिए जितना आकर्षक था वो लोग इस स्टॉक पे मतलब उतना बुलिश होंगे नहीं होंगे, क्योंकि क्या सच में ऐसा हो सकता है कि ये जो लोग इधर से बाई करके इतना बड़ा वेव क्रिएट करें वो इसके बाद भी उतना बड़ा वेव क्रिएट करेंगे? नॉर्मली नहीं होते, नॉर्मली ये ऐसा नहीं होता। अगर स्टॉक बहुत ही अच्छा खासा है तो तब जाकर होते हैं, लेकिन वो बहुत बहुत ही कम होते हैं, ठीक है। तो ये जो फर्स्ट वेव है, सेकंड वेव है, इसके बाद ये थर्ड वेव जब इतना बड़ा बन गया, उसके बाद फोर्थ शायद इधर तक बन जाए, फिर फिफ्थ ऐसे बन जाए। लेकिन अब थर्ड वेव पर जब मार्केट इतना बड़ा या इतना एक्सटेंडेड हो गया, मार्केट ओवर वैल्यूड हो गए हैं, ठीक है, ओवर वैल्यूड हो गए हैं मार्केट। ये ओवर वैल्यूड हो जाने के बाद क्या होगा, ये जो फिफ्थ होगा ना, थर्ड के बाद ये फिफ्थ उतना बड़ा नहीं बन पाएगा, ये किसी तरह से one two three four five करके अपना दम तोड़ देगा। नॉर्मली ऐसा होते हैं, क्योंकि आप ही सोचिए, लॉजिकली सोचिए कि अगर थर्ड वेव अगर इतना बड़ा है, मतलब इतना बड़ा हो रहा है, तो इसका जो लोग मतलब अगर सपोज कि आपने इधर दो सौ रुपया पे इधर सौ क्वान्टिटी बाई किए थे, सपोज कि तीन सौ पे भी और पचास बाई क्वांटिटी बाई किए थे, लेकिन आप सात सौ पे भी क्या और आप सौ क्वांटिटी पचास क्वांटिटी बाई करेंगे? नहीं करेंगे, क्योंकि आपको लग रहा होगा कि ये तो बहुत ऊपर जा चुके हैं। तो जो लोग इन्वेस्टर्स हैं, बड़े बड़े इन्वेस्टर, वो तो इतना बेवकूफ़ है नहीं हम जैसे, तो वो लोग क्या करेंगे, वो कभी भी इसमें और बहुत ज़्यादा बुलिश नहीं होंगे, और थोड़ा इसको इसमें मूवमेंट हम ला देंगे। बहुत सारे लोगों को लगेगा कि चलो ये ब्रेकआउट हो गया, इसके ऊपर वो लोग फंस जाएंगे इस जगह पे जाकर, ठीक है। ये जो पर्टिकुलर जोन होगा ना, उधर जाकर वो लोग क्या करेंगे, फंस जाएंगे। तो इसलिए मुझे लग रहा है कि आप लोगों के लिए ये वीडियो बना देना जरूरी था, क्योंकि ये जो है वन टू थ्री फोर फाइव के अंदर ये फाइव हुआ, उसके अंदर ये फाइव हो रहे हैं, और उसके अंदर ये जो थर्ड है, थर्ड था ये एक्सटेंडेड हुआ है, और इस थर्ड का जो अंदर जो ये फर्स्ट था वो भी एक्सटेंडेड हो चुके हैं। तो ये बहुत थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड चीज़ है, बहुत नहीं कॉम्प्लिकेटेड चीज़ है। तो मुझे लग रहा है कि ये एक्चुअली जो भी इधर हुआ है, इसके बाद ये फोर्थ वेव कंप्लीट करके और फिर एक बड़ा वाला फिफ्थ के लिए ये जा सकते हैं। तो अभी के लिए फिलहाल मेरा ये जो फाइव है इसका टारगेट है मेरा अराउंड एट हंड्रेड से थोड़ा ऊपर, मतलब आठ सौ से थोड़ा ऊपर है मेरा टारगेट, आठ सौ, आठ सौ दस के आसपास थोड़ा टारगेट है, आठ सौ के आसपास ही कह सकते हैं, एट हंड्रेड प्लस मेरा टारगेट है अभी के लिए। और ये जो फिफ्थ वेव है, ये फिफ्थ के अंदर, फिफ्थ के अंदर, फिफ्थ के अंदर, फिफ्थ, ऐसे ही कुछ जो हो रहा है, तो ऐसे ही इसके, तो इसके ऊपर आप बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट ना हुए। जो लोग बहुत देर से इस पे इन्वेस्टेड है, तो मुझे लग रहा है कि उन लोगों को थोड़ा सतर्क हो जाने का ज़रूरत है, क्योंकि ये जो पार्टिकुलर स्टॉक ये थर्ड के अंदर, फिफ्थ के अंदर, फिफ्थ के अंदर, फिफ्थ हुआ है, और ये अभी उतना कुछ खास इसमें और बुलिशनेस उतना ज़्यादा शायद ही आपको देखने को मिले, ठीक है। तो अभी के लिए इतना मेरा कहना है कि ये जो पार्टिकुलर wipro है इसमें आप लोग थोड़ा सतर्क हो जाएं, जो लोग बहुत दिन से इन्वेस्ट कर चुके हैं या नया करने के लिए सोच रहे हैं। अब यही चीज़ को एक आसान भाषा में समझने का कोशिश करेंगे, जिसको इतना कुछ समझने, समझ में में दिक्कत हो रहा है या फिर वो श्योर नहीं है कि क्या उसका काउंटिंग सही हुआ है या नहीं, आपको भी दिक्कत हो सकते हैं। तो उस समय मैं जो करता हूँ वही आप लोगों को मैं दिखाऊंगा। नॉर्मली ऐसे one two three four five ऐसे करके मार्केट जब ऊपर जाते हैं तो आपको कितने वेव होते हैं, ये पांच वेव रहते हैं, राइट। अब मैं कहूँ कि इस थर्ड वेव जो है, इस थर्ड वेव के अंदर ये one two three four five हुआ है। तो अभी कितना वेव है इधर, ये एक वेव है, ये दो वेव है, ये जो है आपका चार और पांच वेव है, लेकिन ये जो थर्ड वेव है इधर कितना वेव है, पांच वेव। तो अभी मैं आपसे पूछूं कि इसके अंदर टोटल कितना वेव है, आपको दिख रहा होगा ये एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पाँच, छः, सात, आठ और ये हो गया आपका नौ, तीन नौ वेव आपको इधर हो गया। तो टोटली इसके ये जो फाइव है इसके साथ इसका जो सब डिवीजन को जब आप ऐसे अलग से ये किसके अंदर क्या सब डिवीजन क्या एक्सटेंड हुआ, ये सब कुछ अगर हम मार्क ना कर सके ना, तब हमको क्या करना है, तो इसके अंदर ये जो फिफ्थ है, फिफ्थ के साथ प्लस फोर ऐड कर देना चाहिए। प्लस फोर ऐड कर देने से हमको नौ मिल गया। तो हमको ये जो सब डिवीजन आपको अलग से समझ नहीं आ रहा है कि ये फर्स्ट वेव के अंदर थर्ड वेव एक्सटेंड है या थर्ड के अंदर फिफ्थ वेव एक्सटेंड है या फिर फर्स्ट के अंदर थर्ड वेव एक्सटेंड है, इतना कुछ अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप ये ये कर सकते हैं कि इसमें टोटल वेव काउंट कर सकते हैं कि टोटल इधर नौ हुआ है। तो इसमें ये फर्स्ट के अंदर ये एक्सटेंड हुआ है या थर्ड के अंदर एक्सटेंड हुआ है, ये आपके लिए मैटर या मायने नहीं रखता। तो इधर कितना वेव हुआ है, नाइन वेव हुआ है, तो टोटल इधर नाइन वेव हो गए। तो इसके साथ और फोर जोड़ देंगे तो तेरह वेव हो जाएगा। तो सपोज इसके बाद इधर जो फिफ्थ वेव है ये एक्सटेंड हुआ है one two three four five. तो अभी आपको देखिए टोटल वेव काउंट कितना हो गया, ये जो one two three four five six seven eight था, अभी जो नाइन होगा, नाइन मैं इधर मार्क कर रहा हूँ, नाइन, ये टेन, इलेवन, ट्वेल्व और ये जो है थर्टीन। टोटल इधर कितना वेव होगा, तेरह। तो अभी आपको आपसे मैं पूछूं कि इसके अंदर जाकर आप ये फर्स्ट वेव के अंदर हुआ है या थर्ड वेव या फिफ्थ वेव, किसके अंदर ये एक्सटेंड हुआ है, आपको इतना कुछ जानने का जरूरत नहीं, आपको टोटल वेव काउंट देखना है। तो प्लस फोर करेंगे तो तेरह हो गया। तो इसमें ऐसा करके फर्स्ट वेव के जो भीतर है इसका भीतर भी मैं ऐसे one two three four five ऐसे करके मार्क करूँ ना, तो आप और फोर तो टोटल वेव काउंट कर लीजिए। और ये जो तो आपको देखेंगे इस इसमें टोटल चार वेव ज़्यादा और बढ़ गया, तो ये तेरह के बाद ये सत्रह हो गया। तो मेरा बोलने का मतलब ये है कि जब आपको ऐसा सब वेव्स काउंटिंग नहीं आ रहा तो आप एकदम आसान भाषा में इसका काउंटिंग कर सकते हैं। और इसका काउंटिंग क्या होगा, इधर इसको आप one two three four five ऐसे करके मार्क ना करके टोटल वेव काउंट कर लीजिए, टोटल कितना वेव हुआ है। तो चलिए इधर मैं आपको आपके सामने वेव काउंट करके दिखा देना चाहूँगा कि ये टोटल कितना वेव है और क्यों मैं ये सोच रहा हूँ कि ये अभी पेंडिंग है, ये भी मैं आपको दिखा देने का कोशिश करूँगा। और उसके लिए आपको कुछ नहीं, बस इसके साथ ये फोर और फोर ऐसे एडिशन करके चलना है कि सत्रह के बाद फोर ऐड करेंगे तो इक्कीस, इक्कीस के बाद फोर ऐड करेंगे तो पच्चीस, ऐसे करके आपको इधर होते जाएगा। तो जब तक ये सपोज कि सब सत्रह हो गया तो इसके बाद मतलब इसके बाद ये पूरा नीचे आ सकते हैं, क्योंकि ये वेबसाइट पैटर्न कंप्लीट जो था पूरा एक पैकेज कंप्लीट कर लिए हैं। लेकिन अगर ये इक्कीस या पच्चीस के भीतर है या फिर सत्रह या इक्कीस या तेरह या सत्रह के बीच में, तो शायद ये किसी का एक सब वेब चल रहा है। सपोज कि ये ग्यारह पे है तो आपको लगेगा क्या ये किसी के ना किसी का एक का सब वेब है जो एक्सटेंड हुआ है वहीं चल रहे हैं। उसके बाद ये बारह नंबर होगा, फिर तेरह नंबर जब हो, हो जाएगा तब किसी ना किसी का जो सब वेव है वो भी कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि फाइव के अंदर भी तो फाइव ही सब वेव रहते हैं ना, इसके अंदर तो थ्री सब वेव नहीं रह सकता कि ग्यारह पे ये कंप्लीट हो जाए। तो सिमिलरली इधर फर्स्ट वेव थर्ड वेव के बीच भीतर भी ये पांच वेव पांच सब वेव रहते हैं होंगे। तो इधर आपको इसीलिए अगर आपको जब गिनना नहीं आता इतना कुछ तो आपको देखना है कि पाँच के साथ चार जोड़ देंगे तो नौ, फिर तेरह, फिर सत्रह, फिर इक्कीस, फिर पच्चीस, फिर ट्वेंटी नाइन मतलब उनतीस, ऐसे करके आपको ये सब कुछ इधर ढूंढना है। तो चलिए आपको आप देखते हैं कि इसके अंदर टोटल कितना वेव हुआ है। मैं अभी आप लोगों के सामने ये मार्किंग कर लूँगा और आप लोगों को भी पता चल जाएगा कि आप लोगों को जब सब वेव काउंटिंग करना है तो अच्छी बात है, लेकिन सब वेव काउंटिंग जब नहीं कर पा रहे होंगे तब इस, इससे आप कैसे बच सकते हैं, इतना आसान तरीके से कैसे इसको एनालिसिस कर सकते हैं। तो मैं आपके सामने काउंटिंग करता हूँ, तो मेरे साथ आप लोग भी काउंटिंग शुरू कीजिए। ये वन है, ये टू है, टू इधर नहीं, एक्चुअली इधर मैंने मार्क किया था, जो भी, तो ये जो बड़ा वाला ऐसा रिट्रेसमेंट हुआ ना उसको ही आप ऐसे मार्क करना कि ये एक नंबर वेव है, ये दो नंबर वेव है, फिर ये तीन नंबर, चार नंबर, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, ये आपका तेरह, ये चौदह, ये पंद्रह। अभी मैंने आपको क्या बोला था कि ये फाइव के बाद होगा प्लस फोर ऐड करते जाएंगे, ऐसे प्लस फोर प्लस फोर करते जाएंगे ना, तो कितना होगा नौ, तेरह, सत्रह, इक्कीस, ऐसे हो और सो ऑन एंड सो फोर्थ ऐसे होता जाएगा। तो इधर मैंने कितना वेव मार्क किया, इधर मैंने वेव मार्क किया जो है ये पंद्रह, फिफ्टीन, ठीक है, पंद्रह वेव मार्क किया। क्यों? क्योंकि इधर मुझे पंद्रह वेव भी सब डिवीजन दिख रहे हैं, तो ये अभी पंद्रह है तो मतलब ये तेरह और सत्रह के बीच में, तो अभी ये कंप्लीट नहीं किया। इसके बाद ये शायद फोर्थ को कंप्लीट करेगा, जो मैंने बोल रहा था बड़ा टाइम फ्रेम का फोर्थ और फिफ्थ को कंप्लीट करेगा, तब ये हो जाएगा सोलह, फिर ये हो जाएगा आपका सत्रह, ठीक है। तो अभी मुझे जो लग रहा है ये टोटली पंद्रह वेव हो चुके हैं, फिर ये सोलह होगा, फिर ये सत्रह होगा, तो ये नौ तेरह के बाद सत्रह होना चाहिए। तो किसी नहीं तो किसी एक का सब वेव जो है पेंडिंग होगा, तो ये सब वेव किसी एक का पेंडिंग हो रहा है, इसीलिए आपको इधर पंद्रह वेव देखने को मिल रहा है। नहीं तो इधर आप इधर आपको सत्रह वेव अगर देखने को मिल जाते तो मेरा शायद सब वेव काउंटिंग गलत है, या फिर ये मेरा जो काउंटिंग है ये गलत है, लेकिन ये तो बहुत आसानी से मैं काउंट कर सकता हूँ। तो सब वेव जो है वो मेरा काउंटिंग अगर गलत हो, मुझे मार्क करना पड़ता, मुझे फिर से देखना पड़ता। अगर इधर सत्रह अगर की जगह, सॉरी पंद्रह की जगह अगर सत्रह हो जाता तो मुझे लग रहा होगा कि ये कंप्लीट हो गए होंगे किसी एक जगह, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है। अभी पंद्रह हुआ है, फिर सोलह नंबर जो बड़ा टाइम फ्रेम का जो मैंने बोला था कि वो फोर होगा, फिर ये वो फाइव होगा, ठीक है। तो अभी के लिए मुझे लग रहा है कि ये इसमें अभी भी थोड़ा एक राइज हो सकते हैं, थोड़ा राइज बाकी है अभी भी मुझे लग रहा है। अब वो फिफ्थ के, वो जो फिफ्थ होगा ना वो अगर एक्सटेंड कर गया तो बहुत बड़ा भी हो सकते हैं। तो अभी के लिए मुझे ये लग रहा है कि ये पंद्रह वेव कंप्लीट किए हैं, सत्रह नहीं किए हैं, तो अभी ये इसमें और थोड़ा ऊपर ये जाएगा। ये जो वन, ये जो टू मैंने मार्क किया, तो आप लोगों के लिए मैं आज एक होम टास्क दे रहा हूँ, वो ये है कि इधर मैंने जैसा दिखा दिया कि फोर को क्यों मैंने मार्क किया, तो आप लोगों के लिए होम टास्क ये है कि इसको, ये जो टू है आप सब वेव्स को आप मार्क कीजिए छोटा टाइम फ्रेम पर, एक घंटे या थर्टी मिनट से जो भी चाहे आप मर्जी आप जाकर मार्क कीजिए और फिर इसको कमेंट कीजिए, ठीक है। और मैं आप लोगों को बता देने का कोशिश करूं कि आप सही हैं या गलत। इसको आप, ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हुआ है, आप लोग मार्क कीजिए और मुझे भेजिए कि चाहे वो कमेंट पे हो या फिर ये जो व्हाट्सएप नंबर है इस पे भी आप भेज सकते हैं कि ये जो आपका जो काउंटिंग है मैं देखकर बता देने का कोशिश करूँगा कि ये सही है या गलत। तो ठीक है, तो अभी के लिए इतना ही। Thank you and good bye.